प्रणाम स्टूडेंट्स, देखिए Quantum Mechanics चल रही है और Quantum Mechanics में जो हम करने वाले हैं वो है लेक्चर नंबर सेवन। और इसमें भी क्या है, हम Commutator रिलेशंस पढ़ने वाले हैं चांद मेरे, किस किस के बीच, पोजीशन के बीच, पोजीशन के साथ, पोजीशन का मोमेंटम के साथ, काइनेटिक एनर्जी का मोमेंटम के साथ और मोमेंटम का मोमेंटम के साथ। इस तरीके से हम कितने रिलेशन पढ़ने वाले हैं, चार। हेडिंग यहाँ पे तीन डली हुई है, पोजीशन का पोजीशन से, पोजीशन का मोमेंटम का है, और मोमेंटम का मोमेंटम से भी होना है, और काइनेटिक एनर्जी का मोमेंटम से। और ये जो मोमेंटम है ये लीनियर मोमेंटम है। कौन सा है, लीनियर मोमेंटम। लीनियर मोमेंटम क्या होता है, P बराबर mv होता है। लेक्चर सेवन है Quantum Mechanics और स्पेक्ट्रोस्कोपी चल रही है, इसमें हम Quantum Mechanics वाला पोर्शन दबा के चला रहे हैं। यहाँ पे देखो पहले ही रिलेशन आ गया हमारा, कम्यूटेट रिलेशन है, part A, part A among position. Position कौन सी, एक्स वाई हो, वाई जेड हो, जेड एक्स हो। तो आपको रुकना नहीं है, थकना नहीं है, बस करते रहना है। देखो आपको डेफिनेशन पता है किसकी, by the definition of commutator, operator नहीं, by the definition of commutator. जो हम कम्यूटेटर की डेफिनेशन है हम उससे जानते हैं कि जब ए और बी का कम्यूटेटर लेते हैं तो ए बी माइनस बी आता है। अब हमें एक चीज और पता है कि कम्यूटेटर कभी भी अकेला नहीं लेते, तो कम्यूटेटर के साथ साई लेंगे, तो यहाँ भी हमने साई लिख दिया। तो ए की जगह एक्स है, बी की जगह वाई है, तो ए की जगह एक्स, बी की जगह वाई, बी की जगह वाई, ए की जगह एक्स, साई बाहर। अब आपको याद हो हमने ऑपरेटर पोजीशन ऑपरेटर बताया था, और हमने पोजीशन ऑपरेटर में बताया था कि पोजीशन ऑपरेटर का ऑपरेटर वो का वो ही होता है, यानी कि एक्स ऑपरेटर का एक्स ही होगा, वाई ऑपरेटर का वाई होगा। ये रहा, ये रहा, तो कट के जीरो आ जाएगा, और जो वैल्यू जीरो आ जाए तो वे क्या होता है, कॉम्यूट। याद है कुछ, पहले लेक्चर में, लेक्चर में ही पढ़ा था। तो यानी कि ये क्या होते हैं, एक दूसरे से कॉम्यूट करते हैं, समझ गए। अब जैसे हमने एक्स वाई दिखाया, similarly we can show that Y Z हो चाहे जेड एक्स हो, वो किसके बराबर होगा, जीरो के। तो पोजीशन का पोजीशन से हम दिखा चुके हैं कम्यूट रिलेशन। अब किसके बीच है, पोजीशन का लीनियर मोमेंटम के साथ। तो हम एक्स के लिए लेकर कर रहे हैं, वाई के लिए आप खुद दिखा देना। क्या हमने एक्स लिया और पी एक्स लिया, जब सोल्व करते हैं तो आई कटिंग ऑफ एच आता है या एच कट बोलते हैं, ठीक। टेंशन मत लो, दो मिनट में हो जाएगा। By the definition of commutator, commutator की डेफिनेशन से बात करें तो ये है, पहले तो इन दोनों को एक ही क्रम में लिखेंगे, फिर माइनस, फिर ये वाला पहले, ये वाला बाद में, यही तो लगाया और साई बाहर ले लिया। अब आपको पता है कि x की वैल्यू तो x ही होगी, चाहे ऊपर ये लगाओ या मत लगाओ, ठीक। और जो पी ए ऑपरेटर है इसकी वैल्यू कितनी थी पी की, minus I H cut into del. अब एक्स के रेस्पेक्ट में ये पी कम्यूटेटर, पी ऑपरेटर की वैल्यू थी। अगर आप एक्स एक्सिस के अलोंग पहुंचोगे तो माइनस आई एच कट इसकी कर्ली अपॉन कर्ली एक्स इसकी वैल्यू रख दोगे। तो मैंने यही तो करा, एक्स तो as it is, P x की value minus I cap curly upon curly x, psi ये अंदर मल्टीप्लाई करके लिख दिया। फिर यहाँ पी एक्स की वैल्यू क्या I H cut upon curly psi upon curly है इंटू एक्स कैप ऐसा ही और साई ऐसा ही हो गया। अब यहाँ पे इस चीज को आपको अब भली भांति समझ गए होंगे, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात थी नहीं, ये हम सब आपसे चर्चा कर चुके हैं। अब आपको एक चीज छोटी सी यहाँ पे पता होनी चाहिए, यहाँ तो भैया एक्स का तो ऐसे ही आ गया, ये रहा, ये माइनस साइन बाहर ले लिया, I S I H cut S I, अब ये साई यहाँ पहुंच गया, curly psi by curly x. अब यहाँ देखो प्लस, प्लस कैसा हुआ बेटा, यहाँ पे एक माइनस यहीं था और जब इसमें रखते हैं आई एच कट की वैल्यू एक माइनस इसका आता है तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है, आई एच कट ऐसा ही ये रहा। लेकिन जब हम आगे आते हैं तो D psi by D x के आगे दो वैल्यू हैं, आपको पता तो है साई भी तो एक्स का ही फंक्शन होता है। तो अब यहाँ पे दो तरीके से लगेगा, फर्स्ट फंक्शन ऐसी डिफरेंशियल ऑफ सेकंड। तो फर्स्ट फंक्शन ऐसी डिफरेंशियल ऑफ सेकंड करा तो curly psi by curly x plus second function as it is, जब एक्स का एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे तो वन हो जाता है। तो यहाँ आप अब एक चीज ऑब्जर्व करने की कोशिश करो, सर हम तो ऑब्जर्व ही करते रहते हैं, बुढ़ापा आ लिया ऑब्जर्व करते करते, अभी तो कुछ नहीं, अभी तो बीएससी के बाद असली दौड़ शुरू होगी। अभी तो पता है तुम बीएससी कर रहे हो, बीएससी की बुक्स पढ़नी है, दौड़ तो बीएससी के बाद चालू है आपकी, ठीक है। यहाँ देखो ये वैल्यू और ये वैल्यू सेम है, अंतर कितना, ये माइनस में है ये प्लस में है, तो एक कट खत्म, क्या बचेगा I H into psi, I H into psi किसकी, X P x into psi है। अब आपको दोनों तरफ से साई हटा दो तो एक्स पी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, आई एच कट, यही तो मैंने बताया था। इसी तरीके से आप वाई पी वाई के लिए सोल्व कर सकते हो, जेड पी जेड के लिए सोल्व कर सकते हो, कर लोगे। समस्या कहाँ आती है, जब एक का तो पोजीशन कंपोनेंट देते हैं और दूसरे का मोमेंटम कंपोनेंट, समझ गए। यहां क्या होगा, यहां तो हमें समझ में आ गया कि आई एच कट ही आएगा सबके लिए। समस्या क्या है, जहां एक का पोजीशन दे दे और एक का मोमेंटम दे दे, वहां कैसे होंगे। देखो मैंने यहां लिख दिया सिमिलरली वी कैन सोल्व किसके लिए, वाई कंपोनेंट के लिए और जेड के लिए। अब समस्या कहाँ आती है, जब एक का तो पोजीशन कंपोनेंट और एक का मोमेंटम, तो हमें घबराना ही नहीं है। अब आप इसकी वैल्यू जानते हो, पहले तो दोनों को सीधा लिखो, फिर बीच में माइनस का निशान, फिर बाद वाला पहले, अरे यही तो A B minus B A. यही तो मैंने क्या है, कोई रॉकेट साइंस थोड़ी किया। अब x का तो x ही होगा, p का आपको पता है minus I H cut curly psi by curly y के रेस्पेक्ट में हो जाएगा, प्लस क्यों माइनस इसका एक माइनस आई एच इसका आएगा तो minus minus plus I H cut इसका curly psi by curly y x operator into psi. कोई रॉकेट साइंस नहीं सर, कोई नहीं। यहाँ तो माइनस बाहर I H cut x operator curly psi by, या आप ऐसे समझो, यहाँ पे मैंने ऐसे सोल्व ना करके पहले की तरीके से पूरे में से कॉमन ले लिया मैंने। क्या कॉमन ले लिया? आई एच कट। ठीक, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। देखो आई एच कट इसमें भी है, ये रहा, और इसमें भी है, तो आई एच कट मैंने कॉमन ले लिया, साथ में माइनस भी कॉमन ले लिया, तो यहाँ क्या बचा? एक्स ऑपरेटर बचा और curly psi by curly y बचा। अब जब माइनस कॉमन ले गया तो प्लस माइनस यहाँ पे माइनस आ जाएगा। यहाँ फिर से फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन, ये एक्स ऑपरेटर फर्स्ट फंक्शन ऐसा ही, डिफरेंशियल ऑफ सेकंड प्लस, लेकिन बाहर माइनस है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, सेकंड फंक्शन ऐसा का ऐसा ही, डिफरेंशियल ऑफ फर्स्ट हो गया। अब देखो ये दोनों क्वांटिटी सेम है, कट गया आई एच, और यहाँ देखो x का y के रेस्पेक्ट में थोड़ी कर दोगे, x का x के रेस्पेक्ट में ही तो करोगे तो यो भी जीरो, और जीरो की किसमें मल्टीप्लाई करो जीरो। तो सिमिलरली हम y पी z और z पी x, यानी कि जो हमारे सिमिलर ऑपरेटर है उनके लिए तो आता है आई एच कट, और जो अपोजिट मतलब दूसरे हैं एक दूसरे का एक दूसरे का उसका जीरो। इनमें एक बात और समझो, इन वालों में, इसमें किसमें, इसमें अगर वो वैल्यू बदल दे, क्या कर दे समझो, वो कर दे पी एक्स कोमा एक्स, ये कर दिया, एक्स पी एक्स की जगह पी एक्स, तो आगे माइनस आ जाएगा। आपने पढ़ी तो है प्रॉपर्टी क्या, ए बी बराबर माइनस बी है। तो इस चीज को लेकर टेंशन में नहीं आना कि यो तो सर डब्लू सा लग रहा लेकिन ये ऊपर को पैर करके क्यों लेटा, समझिए एम सा लग रहा पर ऊपर को पैर करके क्यों लेटा, ये आपको पता है बेसिकली चीजें। अब यहाँ तक हम सोल्व कर चुके हैं। अब किसके लिए करते हैं, मोमेंटम का मोमेंटम के साथ। हमने पोजीशन का पोजीशन के साथ कर लिया, पोजीशन का मोमेंटम के साथ कर लिया, मोमेंटम का मोमेंटम के साथ करेंगे, फिर काइनेटिक एनर्जी का मोमेंटम के साथ करेंगे। तो मोमेंटम हमने पहले एक्स कोऑर्डिनेट के ले लिए, तो P x P x I, तो दोनों साथ ही आएँगे। ये तो कत्ल करके जीरो, कुछ भी वैल्यू रख लो लेकिन है तो सेम, तो जीरो कर देंगे। तो बेटा ये क्या होगी, कम्यूट होगी, जिनकी वैल्यू जीरो आ जाए क्या वे कम्यूट नहीं होते? हमने सबसे पहले यही तो पढ़ा था जब कम्यूटेटर पढ़ रहे थे हम। Similarly we can solve for Y component और जेड कंपोनेंट। अब फिर से वही समस्या आ गई, एक एक्स का ले लेना एक वाई का, एक एक्स का ले लें, एक वाई का, तो क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं। हमने ये ले लिया साई बराबर, पहले तो सीधे रखे, माइनस करके फिर उल्टे रख दिए। अरे यही तो है कम्यूटेटर का formula, A B minus B A, बताओ यही तो है। जब भी दो कम्यूट, एक बार सीधे एक बार उल्टे और बीच में माइनस कर दिया। अब वैल्यू रखो, ये थोड़ा सा वैल्यू रखने पे लंबा लग रहा है लेकिन है बहुत ज्यादा इजी। देखो जब हम पी एक्स की वैल्यू रखेंगे minus I H cut curly psi Y curly X, P Y की वैल्यू रखेंगे अपॉन में वाई आ जाएगा, पी वाई की वैल्यू रखोगे अपॉन में वाई आ जाएगा, एक्स की वैल्यू रखोगे अपॉन में एक्स और साई बाहर एज इट इज। इसमें तो कोई रॉकेट साइंस नहीं, ये आप इजीली समझ चुके होंगे। सर समझ लिया तो हमने सारा इनका स्क्रीनशॉट खुद ले लिया करो शुरुआत में ही, जब मैं खोलता हूँ, ये नहीं बाद में तुम्हें स्क्रीनशॉट के लिए सर हमें मौका दो। ठीक, रख ली वैल्यू। अब देखो I H I H cut I H cut, तो I square H cut square, इसमें भी आई एच आई एच इन दोनों में आएगा ना, तो I square H cut square और माइनस माइनस प्लस, यहाँ भी माइनस माइनस प्लस, ये कट देंगे ना। तो मैंने जब ये कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या बचा, curly psi Y curly X और curly sorry curly Y curly X, और ये साई इसके साथ पहुंचेगा तो curly psi Y curly Y minus, ये तो एज इट इज, और इसके साथ साई पहुंचा, curly psi Y curly X. बताओ ये भी तो कट गया, ये भी तो कट गया, ये भी तो जीरो देगा। सर कैसे जीरो देगा? देखो घबराने की जरूरत नहीं है, why fear, physics Guru is here. अब आप देखो क्या ये सेम वैल्यू नहीं बनी भाई यार, इरेजर क्यों घूम रहे, ये क्या बन गया, ये ये ना बन गया curly two psi by curly X curly Y, ये क्या बन गया curly two psi upon curly Y curly X. क्या सेम ही नहीं है, काटना देंगे अंदर जीरो, यो भी जीरो। देखो आपको नेक्स्ट पेज पे दिखाऊं, क्या जीरो नहीं आ गया ये रहा, यानी के जो आपका मोमेंटम है वो चाहे सेम कोऑर्डिनेट्स के साथ लो चाहे डिफरेंट कोऑर्डिनेट्स के साथ लो, वो जीरो ही देता है। देखो जब हमने सेम के साथ लिया तब भी जीरो, और जब हमने दूसरे कोऑर्डिनेट्स के साथ लिया तब भी जीरो। तो मोमेंटम में आपको घबराने की जरूरत नहीं है। समझो क्या, जब हमने पोजीशन का पोजीशन के साथ लिया जीरो, पोजीशन का मोमेंटम के साथ लिया आई एच कट, जब सेम कोऑर्डिनेट ले लेते हैं, जब कोऑर्डिनेट डिफरेंट लिए जीरो, मोमेंटम का लिया मोमेंटम के साथ सेम कोऑर्डिनेट पे भी जीरो, डिफरेंट कोऑर्डिनेट्स पे भी जीरो। अब क्या कर रहे हैं, अब काइनेटिक एनर्जी का ले रहे हैं किसके साथ, लीनियर मोमेंटम का, या ये कह लो लीनियर मोमेंटम का ले रहे हैं काइनेटिक एनर्जी के साथ। छोटा सा है, ज्यादा खतरनाक नहीं है। देखो ये काइनेटिक एनर्जी है और ये क्या है आपका मोमेंटम है। हम सेम के लिए ना लेके अलग के लिए लेके दिखा रहे हैं, ठीक है। या एक काम करो, अ, मैंने उल्टा लिख दिया, आप सही कर लेना।
पहले सेम के लिए ही ले रहे हैं, देखो क्या से पहले इसे ढक देता हूं, ढक दिया, स्क्रीनशॉट ले लेना, अभी थोड़ी सी देर का समय दो बस। ये यहाँ पे एक्स और यहाँ पे भी एक्स, ठीक है चांद मेरे, बताओ कोई रॉकेट साइंस? हमने सेम ही कोऑर्डिनेट ले लिए, ले लिए ये इन्हें साइज है तो पहले तो सीधे और फिर उल्टे। अब आपको काइनेटिक एनर्जी का तो पता है, ये तो था। अबे माइनस के एच स्क्वायर हमने कल ही तो पढ़ा था, कल मतलब इससे पहले वीडियो माइनस के H square upon two M into del square, यही तो था। अब जब एक्स एक्सिस के लिए लिखोगे, इसका तो मैंने लिख के भी दिखाया था, माइनस के H square upon two M curly two upon curly x square, यही तो रखा है मैंने। इनटू इसका बहुत देर से पढ़ रहे थे, माइनस का निशान लगाया ये रहा, इसका यहां रखा और इसका यहां रखा, पलट के लिख लो, कोई फर्क पड़ रहा नहीं पड़ रहा, चलो समझे। अब आप थोड़ा सी अकल चलाओ, क्या H square into H, H cube और I, I minus minus plus, ऐसे इसमें H square into H, H cube I minus minus plus upon इसमें भी टू एम और इसमें भी टू एम, तो H cube I upon two M common, तो यहाँ क्या बचा curly two upon curly x square into curly upon curly x, ये साई पहुंच जाएगा यहाँ पे, तो ये रहा curly cube upon curly x cube हो जाएगा। अरे दो यो और एक यो रहा साथ में साई माइनस, सेम यहाँ भी यही होगा, दो ये रे और एक ही हो रहा, तीन बन गए, पावर तीन और साई पहुंच गया। अब आप काट के जीरो कर दो, काट के क्या कर दो जीरो, ये रहा टुट कुट जीरो हो गया ना zero. Similarly we can solve for Y component के लिए और जेड के लिए। आप टी एक्स पी वाई के लिए भी कर सकते हो, कर सकते हो। यहाँ पे क्या आ जाएगा टी एक्स पी वाई और पी वाई टी एक्स, बस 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 यहाँ पे वाई की जगह क्या आ जाए, एक्स की जगह वाई आ जाएगा। लास्ट में अगर मैं सोल्व करके देखूं तो मुझे लगता है शायद जीरो ही आएगा, एक बार आप करके देखना। लो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, हालांकि नेक्स्ट पेज पे मैंने लिखा हुआ है ये रहा। सिमिलरली do योरसेल्फ, ये क्या है, ये आपका क्या है होमवर्क, जिसमें काइनेटिक एनर्जी एक का मोमेंटम दूसरे कंपोनेंट का, ये हमको नहीं करना, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। ठीक, आशा करता हूं आपको ये लेक्चर भी क्रिस्टल क्लियर हुआ होगा।
आप इसकी Quantum Mechanics और स्पेक्ट्रोस्कोपी की क्लास के लिए हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। ये यूनिट हम खत्म कर देंगे आज के आज ही, तो इसलिए आप सुबह भी लेक्चर आया है इसका, दोपहर को भी आया है, शाम को भी आएगा और नाइट में भी आएगा। इसके आज चार लेक्चर आएँगे और चार लेक्चर में हम यूनिट वन को अच्छे से फिनिश करेंगे, बिल्कुल ठीक। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, प्रणाम।